हलो दोस्तो हमारे चनेश्टडी रूप में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में हम संचारार के बारे में पढ़ेंगे साथ ही हम आवर्तसार्णी में धातूओं के विभिन्ने इस्थिति और उनके गुडों के बारे में पढ़ेंगे तो चली स्टा संचारार की इन कारणों से होता है तो हमारे वायो मंडल में उपस्थित विभिन प्रकार की गैसे जैसे कारवन डैक्साइड, सल्फार डायोक्साइड, नैट्रोजन डैक्साइड इन सभी गैसों के कारण संचारार की प्रक्रिया होती है और इन संचारार के कारण जो औक्साइड या फिर धात्विक हैड्रोक्साइड के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं और इसी परिवर्तन की क्रिया को कहा जाता है संचारण संचारण विविन प्रकार के कारकों से प्रभावित होता है पहला कारक होता है धातूओं की प्रकृती अर्था धातूओं की जो क्रिया सिल्ता होती है उसके कारण जो संचारण की दर होती है वह प्रभावित होती है अगर धातूओं की क्रिया सिल्ता अधीक है तो संचारड की दर अधिक होगी अगर क्रिया सिल्ता कम है तो संचारड की दर कम होगी अगर हम क्रिया सिल्ता की बात करें तो लोहे की क्रिया सिल्ता अधिक होती है इस कारड उसमें संचारड अधिक होता है वैसे ही अगर सोना चांदी इन सभी धातों की बात करें तो इन में क्रिया सिलता कम होती है अर्थात इसमें संचारड बहुत ही धीमिगती से और इसी गुड के कारड जो सोना और चांदी होते हैं वह प्रकृति में सोतंतरवस्था में पाय जाते हैं संचारण को प्रभाइद करने वाले कारकों में अगला है वायू मंडल की प्रकृती अगर वायू मंडल में कारबन एकसाइड, सलफर डायोकसाइड, सलफर ट्रायोकसाइड या फिर नमी या खारापन कम हैं तो वहाँ पर संचारण की दर कम होगी तो वायू मंडल की प्रकृ प्रकृति भी संचारण को प्रभावित करती है अगला कारक है धातूं की विक्रिती अगर धातू खुर्दुरी है मुड़ी हुई है तो वहां पर जो अडू होते हैं उनका तनाव अधिक होता है और तनाव अधिक होने के कारण वहां संचारण अधिक होता है तो इन सभी कार चारकों को हम झात रखना है कि संचार्र आप के ured करने वाला उपाय से विभिन प्रकार की उपायों की मौध्य हमshe बचा जा सकता है पहला उपाय है धातू में पेंट, ग्रीस या तेल लगा कर अगला उपाय है धातू में अन्य धातू की परत चढ़ा कर जैसे कि गेलवेनाईजेसन एक प्रकार की प्रक्रिया होती है जिसमें जस्ते की धातू की परत चढ़ाई जाती है तो इसे हमियाद रखना है कि जो गेलवे नाइजेसन की प्रक्रिया होती है किसी धातू में अन्य धातू की परत चढ़ाने की प्रक्रिया उसमें जस्ते धातू की परत चढ़ाई जाती है अगला संचारर से बचने के उपाए हैं लोहे के उपर पीच अकल तरह या फिर एलमुनियम का पेंट लगा कर एक अन्य उपाए है जिसके माध्यम से संचारर से बचा जा सकता है लोहा होती है अगर उस लाल तब तक कर देते हैं उसके पस्चाद अगर उसमें जलवास्प प्रवाहित करते हैं तो जो आइरन होती है वह जलवास्प से क्रिया करके आइरन ऑक्साइड बनाती है और एक प्रकार की परत करिमार करती है और यहाँ परत लोहे को संचारण से बचाती है तो इन सभी उपायों के माध्यम से संचारण की प्रक्रिया को रोका जा सकता है संचारण से बचा जा सकता है अगला हम पढ़ते हैं लोहे में संचारण लोहे में जंक लगना या फिर संचाराड की प्रक्रिया किस प्रकार होती है लोहे में जंक लगना एक प्रकार की रसायनिक परिवर्तन का उधाराड होता है लोहे में जो जंक लगती है वह मुल रूप से हाइडरेटेट फेरिक ऑक्साइड होता है जंक लगने की क्रिया एक प्रकार की विद्धुत्र सायनिक से धान पर अधारित होता है जिसमें जो असुद्ध लोहा होता है जिसमें जंक लगता है वह एक प्रकार के विद्धुत्र सायनिक सेल की भाती कारी करता है उसमें जो सुद्ध लोहा होता है वह कैथोड की भाती का और उसमें जो नमी, ऑक्सीजन या फिर कार्बन डेक्साइड वायो वंडल में उपस्तित होते हैं, वे सभी विले होते हैं और वे विद्धोत अभगटे की रूप में कारी करते हैं, इस प्रकार जो जंक लगने की प्रक्रिया होती है वह विद्धोत्रसाइनिक सिध्धान प होते हैं, इलेक्ट्रोन वह जल के साथ क्रिया करके हैड्रोक्साइड आयन बनाती है और जो एनोट पर आयरन का जो आयन प्राप्त होता है वह हैड्रोक्साइड जो की कैथोर्ड से प्राप्त होती है उससे क्रिया करके फेरस हैड्रोक्साइड बनाती है और जो फेरस हैड् वह oxygen और जो नमी होती है उसके साथ क्रिया करती है और हमें जो संचाराड के रुप में प्राप्त होता है वह होता है AP2O3 into XH2O इसे हमें आद रखना है इसे कहा जाता है hydrated iron oxide जंक लगने से जो लोहा होता है उसके भार में बृध्धी हो जाती है पैच्छा की द्रिष्टी से इसे हमें आद रखना है कि जंक लगने से लोहे के भार में बृध्धी हो जाती है इसके बाद हम अगला पढ़ते हैं धातूं के oxide की प्रकृती कैसी होती है तो जो धातू होते हैं उसके oxide की प्रकृती चारी होती है अर्थात यह जल से क्रिया करके चार बनाता है इसके उदाहराट की रूप में हम देख सकते हैं कि जो sodium oxide होती है magnesium oxide होती है और calcium oxide होती है यह सभी धातू के oxide होते हैं और इनकी प्रकृती चारी होती है वैसे ही कुछ ऐसे धातू होते हैं जिसके ऑक्साइड उभैधर्मी प्रकृती के होते हैं इस प्रकार के उभैधर्मी प्रकृती के जो ऑक्साइड होते हैं वह अमल और छार से क्रिया करके लवड और जल बनाते हैं इसके उदाहराड की रूप में आप देख सकते हैं यह उभैधरी प्रकृति के होते हैं जिंक ऑक्साइड, एलमुनियम ऑक्साइड और लेड ऑक्साइड यह तीनों उभैधरी प्रकृति के होते हैं यह अमला और छार से क्रिया करके लवड और जल बनाते हैं इसके बाद हम अगला पढ़ते हैं मिस्रधातू के बारे में मिस्रधातू क्या होती है तो जब दो या दो से धातू या फिर अधातू का अपस में मिलाकर समांगी मिस्रड बनाया जाता है तो उस समांगी मिस्रड को कहा जाता है मिस्रधातू मिस्रधातू के संबन में एक अन्नी चीज हमे याद रखना है कि अगर मिस्रधातू में एक अभियो पारा होता है तो जो मिस्रधातू प्राप्त होती है उसे अमलगम कहा जाता है तो अमलगम में एक आवस्यक तत्व है वह है पारा अर्थात पारा के बिना अमलगम का निर्मार नहीं किया जा सकता मिस्रधातू के गुड़ होते हैं वह उसके अव्यवी तत्वों के गुड़ से भिन्न होते हैं इस बिंदू को हमेयाद रखना है कि मिस्रधातू के गुड उसके अव्यवी तत्वों के गुडों से भिन्न होते हैं और उनका जो गलनांग होता है वह अव्यवी धातू के गलनांग की तुलना में कम होता है। यहाँ पर कुछ मिस्रधातू के उधारर दिये गए हैं जो कि परिच्छा की दृष्टी से अत्यान महत्पूर हैं एसे परिच्छा में प्रत्येक वर्स मिस्रधातू से संबंधित एक प्रस्ण पूछा जाता है तो इन सभी मिस्रधातू को हमे आद रखना है कि पीतल जो होत होती है वह कौःटी है वह कौःटी से मिलकर लिए वैसे ही जो कासा होती है वह कौःटी से बनी होती है मोटाँल जो होती मिस्रधातूक रहा है मोरनल मैटेल जो की copper, iron और nickel से मिलकर बनी होती है उसके बाद जो अगला मिस्रधातु वा है German silver German silver अत्यान महतपूर्ड मिस्रधातु है यह copper, zinc और nickel से मिलकर बनी होती है German silver के संबन्द में एक अन्य प्रस्ण पूछा जाता है German silver में कौन सी धातु नहीं पाई जाती है उसमें option में ये दिया रहता है silver तो इसे हमेयाद रखना है कि German silver में silver नहीं होता है यह copper, zinc और nickel इन तीनों धातु के मिस्रधातु होता है अगला मिस्रधातु होता है डियूरे, lumen यह जो होती है वाई, aluminium, magnesium और copper का मिस्रधातु होता है इससे जो मिस्रधातु प्राप्त होती है वह हलकी होती है इसका रडिसका उप्योग वायूयान, निर्माण में किया जाता है अगला मिस्रधातु होती है नैक्रोम जो की nickel, chromium और iron से मिल कर बनी होती है इसका उप्योग जो प्रेस होती है iron उसमें इसका उप्योग किया जाता है उसमें जिस्रधातु का उप्योग किया जाता है वह नैक्रोम होती है अर्थाद जब हम उसमें विदुधर प्रवाहित करते हैं तो वह घर्मा हो जाती है और उसी से उसमा का उत्सरजन होता है तो इसे हमें आद रखना है कि नाइकरोम जो होती है वह निकिल, क्रोमियम और आइरन से मिलकर बनी होती है अगला मिस्रधातू होता है सोल्डर जो की लेड और्टीन से बना होता है सोल्डर का उपयोग जो विद्दुतार होते हैं उसे आपस में जोडने के लिए किया जाता है तो यह जो होती है वह लेड और्टीन के मिस्रधातू से बनी होती है अगला होता है इल्निको इस बात जो की इल्मुनियम निकिल और कोबाल्ट से मिलकर बनी होती है उसके बाद अगला महत्पूर्मिसर धातु वह हैस्टेनलेस इस्टेल जो की आैरन, क्रोमिअम, निकिल और कार्बन से मिलकर बनी होती है इस्टेनलेस इस्टेल को अप्योग बरतन बनाने में किया जाता है और यह एक प्रकार की जंक रोधी होती है क्योंकि इसमें क्रोमियम धातू पसीद होता है अगला हम पढ़ते हैं आवर्तसान्नी के बारे में सबसे पहले हम मेंडलिब द्वारा प्रतिपाधित आवर्तसान्नी के बारें पढ़ते हैं मेंडलिप के द्वारा तत्मों का वर्गी करड़ किया गया, उन्होंने तत्मों के भौतिक और असानी गुड को उनके परमाडु भार के आवर्थी फलन के नुसार ब्योस्थित किया, उन्होंने जो आवर्थ असान नहीं दी उसमें 9 वर्ग थे और 7 आवर्थ थे, वर्ग का देख सकते हैं इसे चैतिच कतार कहा जाता है और इन चैतिच कतारों को आवर्थ कहा जाता है मेंलीप के द्वारा जो आवर्त असानी दी गई इसमें alan रखना है कि मेंलीप के द्वारा जो बहुत से परिवर्तन हुए और अंत में एक सरोमान्य आवर्तसांडनी का निर्माड वह जिसे कहा जाता है आधुनिक आवर्तसांडनी और इस आधुनिक आवर्तसांडनी को ब्रिटिस वैग्यानिक मोशले के द्वारा निर्माड किया गया था उन्होंने तत्तों में एक परमाडु संख्या कहा और इसी परमाडु संख्या के अधार पर उन्होंने एक साड़नी तयार की जिसे आधुनी कावर्त साड़नी नाम दिया गया तो इसे हमयाद रखना है कि आधुनी कावर्त साड़नी का प्रतिपादन मोशले के द्वारा किया गया था और उन्होंने एक की संख्या थी वह थी 18 जबकि 36 कतार जिसे आवर्द कहा जाता है उसकी संख्या थी 7 तो इस अंतर को हमें आद रखना है कि मेंडलिप के द्वारा जो प्रतिपाधित की गई उसमें 9 वर्ग और 7 आवर्द थे जबकि आधुनिक आवर्द साड़नी में 18 वर्ग और 7 आवर्द ह जो उर्ध्वाधर रेखा थी उसके जो पहली उर्ध्वाधर रेखा है उसे चार धातु कहा जाता है जबकि जो अंतिम उर्ध्वाधर रेखा है उसे निस्क्रिय धातु कहा जाता है आधुनिक आवर्द साड़नी में परमाडु संख्या 58 से 70 तक के तत्वों को लेंथे न तत्व है और यहां पर यहां पर केवल दो तत्व आपर देख सकते हैं यहां और यहां पर केवल तत्व है जबकि जो दूसरा और तिसरा आवर्त है वहां पर आठार तत्व हैं चोथे और पांचवे आवर्त में अठारा तत्व हैं जबकि छट्वे आवर्त में सबस्यधिक 32 तत्व हैं तो इन सभी अंकों को हमयाद रखना है कि पहले आवर्त में दो तत्व हैं दूसरे औ अलग अलग नाम से जाना जाता है सबसे पहला वर्ग है यहां पर आप देख सकते हैं उसे कहा जाता है छारी धातू जबकि उसके बाद जो वर्ग 2A होता है उसे कहा जाता है छारी भूधातू यहां पर आप देख सकते हैं इसे कहा जाता है छारी भूधातू वर्ग 3B से ले नुबल धातु कहा जाता है उत्कृष्ण धातु उसके पस्चाद जो अंतीम वर्ग होता है जो इसे सुन्ने वर्ग कहा जाता है और इसे अक्रिय धातु कहा जाता है इसमें सभी अक्रिय गैसे विद्मान होती है तो इन सभी को हमें याद रखना है कि वन एको चारी धातु 2A को छारिय भू धातू, उसके बाद ट्रांजिसन धातू, 3B से लेकर आड़ तक को, उसके बाद वर्ग 1B को नोबल धातू या फिर उत्कृष्ण धातू कहा जाता है, और जो अंतीम होता है सुन्ने वर्ग उसे अक्रिय धातू कहा जाता है, आवर्तसार्णे की उसे स्तायर अर्थात जो आवर्तसार्णे होती है, उसके बाएं से दायर जाने पर उसके गुड़ों पर क्या प्रभा पड़ता है, और जो वर्ग होती है, उसके उपर से नीचे जाने पर धातूं पर क्या प्रभा पड़ता है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आवर्तसार्णे में ब प्रिद्धी होती है जबकि कमी किसमे होती है अर्थात जो आवर्तसाणी होते हैं उसे बाये से दाये जाने पर पहला धात्वी गुढ़ होता है उसमें कमी होती है उसके पश्चात जो रसाइनी क्रिया सिलता होती है वहां कम होती है परमाडू अकार या फिर परमाडू गुड़ों पर क्या प्रोहापड़ता है, कौन-कौन से गुड़ों में वृध्धी होगी और कौन-कौन से गुड़ों में कमी होगी। आप देख सकते हैं सयोजी लेक्टोनों की संख्या सयोजगता ये सभी अपरिवर्थित रहती है और जो धातू के रसायनी क्रियसिलता होती है वह बढ़ती है और जो धातू होती है उनकी रसायनी क्रियसिलता घरती है तो परिच्छा की दृष्टी से इसे हमयाद रखना आव हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल का नॉटिफिकेशन बेल भी आन कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा डाली गई सारी वीडियो आप तक पहुचे सबसे पहले धन्यवाद